हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है centralisation एंड decentralisation, kendriyakaran vikendrikaran. बहुत आसान शब्दों में इसे समझेंगे। Centralization and decentralization are two modes of working in any of the organization. Centralization और decentralisation, जिसे केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण कहा जाता है, यह दो काम करने का तरीका है कि आप या तो सारे डिसीजंस खुद लीजिए, सारे जो है स्ट्रेटजीज खुद बनाइए, और या फिर आप अपने पावर को बांटिए, लोगों को मौका दीजिए कि वो भी स्ट्रेटजीज बनाएं, डिसीजंस लें, लेकिन आपसे पूछ कर। तो ये होता है centralisation एंड decentralisation. आइए इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। Centralization is a form of organization structure where the decision making capability rest with the top management only. यहाँ क्या है, सब लोग सारे स्ट्रेटजीज, नीति, जितने भी डिसीजन हैं, भी डिसीजन है तो वो किसके हाथ में होता है, किसी एक के हाथ में या किसी दो के हाथ में होता है। सारे लोग इन पे डिपेंडेंट रहते हैं फॉर द डिसीजन। लेकिन in decentralization what happened, the decision making capabilities delegated across multiple level. Multiple level पे डिसीजन जो है बट जाते हैं। जैसे बहुत बड़ी कंपनी है, ये छोटी कंपनी में या स्कूल वगैरह में लागू हो सकता है। जैसे स्कूल में क्या होता है, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल ही सारे एकेडमिक, नॉन एकेडमिक सारे डिसीजन वही लेती है। सारे क्लास के लोग जो है अलग-अलग अपनी क्लास का डिसीजन नहीं लेते हैं। हाँ, चाहे वो ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड हो, कोई भी सारा डिसीजन एक या एक से दो इंसान ले सकता है। लेकिन जब अगर कोई बड़ी अगर यूनिवर्सिटी है, कोई बड़ा अगर ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ decentralisation करना बहुत ज़रूरी हो जाता है, वहाँ पावर्स को बांटना ज़रूरी हो जाता है। मान लीजिए ये यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटीज़ में एक यूनिवर्सिटी में थर्टी से फोर्टी एटलीस्ट डिपार्टमेंट्स होते हैं, तो उतने सारे डिपार्टमेंट का एक बंदा अगर डिसीजन लेगा या दो इंसान अगर डिसीजन लेंगे तो बहुत प्रॉब्लम होगी, क्योंकि सारे डिपार्टमेंट्स के अलग-अलग अपने प्रॉब्लम्स हैं। तो ये यहाँ पे क्या करता है, decentralisation कर देता है। इसका मतलब कि आप भी डिसीजन ले सकते हो, आप भी अपने लेवल पे डिसीजन, हर कोई अपने लेवल पे कहीं भी कुछ भी अगर इम्पोर्टेंट डिसीजन लेने की ज़रूरत पड़ी तो आप ले सकते हो। या फिर हम अपने देश में देख सकते हैं कि कहीं-कहीं पर कुछ रणनीतियाँ जो है हमारे केंद्र सरकार ही बनाती है, लेकिन कुछ जगहों पर क्या होता है कि राज्य सरकार पर छोड़ दिया जाता है। या फिर पहले क्या होता था, पहले के समय में राजा, ये राजा है और राजा ही क्या करता था कि न्याय करने का काम करता था, राजा ही जो है युद्ध करने का काम करता था, राजा ही है सारी जितनी भी बजटिंग है या जितनी भी चीज़ें हैं सब राजा के ही दरबार में होती थी, राजा ही सब कुछ देखता था। लेकिन फिर क्या हुआ, अब आज के समय में क्या है कि सुप्रीम कोर्ट अलग है, फिर बैंक अलग है देखने के लिए, सोल्जर्स डिपार्टमेंट अलग है, डिफेंस डिपार्टमेंट अलग है, होम मिनिस्ट्री अलग है, फॉरेन मिनिस्ट्री अलग है। तो ये सारी जो है ये एक तरह से decentralisation कर दिया कि आप लोग जो है काम, ताकि काम अच्छे से चल सके। तो दोनों ही अपनी जगह पे इम्पॉर्टेंट है। मैं ऐसा नहीं कर रही हूँ कि decentralisation इम्पॉर्टेंट है। आइए देखते हैं कि कैसे ये दोनों इम्पॉर्टेंट है और कैसे किसी ऑर्गेनाइजेशन में centralisation सही होता है या decentralisation सही होता है। ओके, इन centralisation केंद्रीकरण से अभिप्राय होता है सत्ता शीर्ष या उसके आसपास एकत्र होनी चाहिए, और विकेंद्रीकरण का मतलब होता है अनेक व्यक्तियों या इकाइयों के मध्य सत्ता का विभाजन। ठीक है, centralisation निर्णय लेने की छूट एक व्यक्ति या दो व्यक्ति के हाथ में होती है। ठीक है, और इसमें क्या होती है कि निचले वर्ग के लोग जो हैं, लोअर लेवल, मल्टीपल लेवल के लोग भी डिसीजन ले सकते हैं, लेकिन उसमें जो है इनकी रजामंदी चाहिए होती है केंद्र की। फिर है एक व्यक्ति पर पूरा भार होता है, यहाँ प्रशासक का कार्य बटने से भार कम हो जाता है। यहाँ अधीनस्थ अपनी कला कौशल को नहीं निखार पाते हैं centralisation में, क्योंकि एक ही व्यक्ति सारे डिसीजन ले रहा है, सारे स्ट्रेटजी बना रहा है, तो उसी के दिमाग से सारी चीज़ें चल रही हैं, वो जो सोचेगा वो जो कहेगा वही सही है। लेकिन यहाँ क्या हो रही है कि अगर अधीनस्थों को स्वतंत्रता मिल रही है कि आप डिसीजन ले सकते हो, तो वो जब पावर मिलता है तो इंसान ज़्यादा मोटिवेट होके काम करता है और वो अपने कौशल को निखारता है, उस वो अपनी नई नई आइडियाज़ लेके आता है, अलग-अलग तरीके लेके आता है काम करने के, तो काम करने का तरीका बदलता है। नेक्स्ट है नए विकल्प, नए आइडियाज़ इसमें नहीं जुड़ पाते, एक ही मोनोटोनस तरीके से काम चलता रहता है बस। और इसमें क्या है decentralisation में कि अधीनस्थ जितने भी हैं और जो नए जो लोग जुड़ते हैं तो वो अलग-अलग स्किल्स के साथ आते हैं, तो उनके पास बहुत सारे आइडियाज़ होते हैं, अलग स्किल्स होते हैं, वो अपने काम को बहुत अलग तरीके से स्मार्ट वे में करते हैं, तो कुछ नयापन आता है काम में, काम और जल्दी होता है। किसी पर नेक्स्ट है किसी पर प्रत्येक निर्णय के लिए बंधे होने के कारण कर्मचारियों का मनोबल थोड़ा निम्न होता है, थोड़े लो मोटिवेटेड होते हैं, और decentralisation में जो कर्मचारी होते हैं वो हाईली मोटिवेटेड होते हैं कि हम, हमको पावर मिला, हमारे ऊपर छोड़ दिया गया है कि ये काम आपको करना है, तो थोड़े हाईली मोटिवेटेड होते हैं।
जैसे अभी कोरोना के समय में सरकार ने पहले क्या किया, केंद्र सरकार ने कि पूरा फुल्ली लॉकडाउन कर दिया। उस समय किसी भी राज्य सरकार को अनुमति नहीं थी कि आप जो है खोल सकते हैं अपने मतलब राज्य को लॉकडाउन ओपन कर सकते हैं। लेकिन जब केंद्र सरकार ने कह दिया कि राज्य अपने अनुसार डिसीजन ले सकते हैं, राज्य अपने अनुसार जो है लॉकडाउन ओपन कर सकते हैं, तो फिर लो और जब सरकार ने ये कह दिया कि आप देख लीजिए कि आप अपने जो है राज्य में किस तरह से कंट्रोल करते हैं, तो लोग फिर जो है हाईली मोटिवेटेड हो गए, जो सारी राज्य सरकारें मोटिवेटेड हो गई, पुलिस कर्मचारी जो है हाईली मोटिवेटेड हो गए कि हम अपने राज्य में कम करके रहेंगे, हम अपने राज्य में ऐसे कंट्रोल करेंगे। तो सब अलग-अलग तरीके अपनाने लगे अपने राज्य में स्थिति को कंट्रोल करने के लिए कि लोग घर से बाहर नहीं निकलें। Concentration of the authority at the top level of the system, जो है टॉप लेवल के पास ही रहती है सारी अथॉरिटी, और इसमें क्या होता है, डिस्पर्सल हो जाता है। तो नेक्स्ट हम पढ़ते हैं डिटेल में केंद्रीकरण के लाभ। लाभ क्या है? केंद्रीकरण व्यवस्था में प्रशासन की सभी इकाइयों पर सत्ता का पर्याप्त एवं प्रभावशाली नियंत्रण रहता है, अतएव क्षेत्रीय स्थानीय अधिकारी कर्मचारी मनमानी नहीं कर सकते। ये बहुत अच्छी चीज़ होती है कि जैसे एक यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी में सारे अगर एक किसी चीज़ों को लेकर के स्पेशली जैसे admission process, teacher selection process, ये सारी चीज़ें अगर केंद्रीकृत होती हैं तो क्या होता है कि लोग अपनी मनमानी नहीं कर सकते, भ्रष्टाचार नहीं फैलता है। ये नहीं कि जो है अगर डिपार्टमेंट्स को फुल्ली छूट दे दी जाए कि आपको जो करना है वो करो, तो लोग क्या करेंगे कि भ्रष्टाचार फैल जाएगा। किसी को कम नंबर दे दिया, किसी को पैसे लेकर के ज़्यादा नंबर दे दिए, किसी के एग्ज़ाम्स नहीं लिए, किसी कोई अपना जान परिचय का है तो उसको जॉब में रख लिया, तो ये सब नुकसान होने लगता है अगर decentralisation हो तो। तो केंद्रीकरण के ये फ़ायदे हैं कि कर्मचारी अपने मनमानी नहीं कर सकते, क्षेत्रीय अधिकारी, सारी संस्था एक ही नीति पर चलेगी कि भाई यही प्रोसेस है सिलेक्शन का, टीचर का सिलेक्शन का प्रोसेस यही है, टीईटी लेना ही है, सीटेट लेना ही है, तभी जो है बीएड करना ही है, जैसे अभी नियम बन गया है। तो सारे जितनी भी राज्य सरकार है वो अपने हिसाब से नहीं कि हमारे राज्य में बीएड करना ज़रूरी नहीं है, हमारे राज्य में टीईटी करना पास होना ज़रूरी नहीं है, ऐसा नियम नहीं बना सकते। तो इससे जो है एक रूपता बनी रहती है, लोगों लोग जो है एक लेवल पे अपने आप को समझते हैं, एक समान समझते हैं, कोई जो है ऊपर या नीचे खुद को नहीं समझता है। केंद्रीय प्रशासन में राष्ट्रीय हित सर्वोपरि होता है, राष्ट्रीय हित इसमें सर्वोपरि होता है कि जैसे अभी जो भी नीति लागू हुई है तो उसका मतलब है कि हमारे राष्ट्र में अच्छे शिक्षक आएँ, तो इस इतने एग्ज़ाम दे के आएंगे तो अच्छे शिक्षक सेलेक्ट होंगे। तो राष्ट्रीय हित सर्वोपरि होता है, इसमें भाई भतीजावाद नहीं होता, पक्षपात नहीं होता, भ्रष्टाचार उत्पन्न नहीं होता कि किसी को भी अपने मन से सेलेक्ट कर लिया या किसी को भी पास करवा दिया, तो ये सारी चीज़ें।
नहीं होती हैं। आकस्मिक परिस्थितियों में निर्णय लेना उपयोगी हो जाता है। आकस्मिक परिस्थितियाँ अगर आ गई तो ऐसा नहीं कि सब अलग अलग डिसीजन ले रहे हैं, कोई एक डिसीजन लेता है तो वो सही होता है। छोटे संगठन में इसका विशेष महत्व है, स्पेशली स्कूल वगैरह में, छोटे इंस्टीट्यूट है या फिर छोटा कोई बिजनेस है तो उसमें ये इसका विशेष महत्व होता है। हानियाँ, अब हानियाँ भी होंगी कुछ इसकी। हानियाँ ये हैं कि उच्च स्तरीय अधिकारियों पर बहुत ज़्यादा बोझ हो जाता है, तो इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, काम थोड़ा डिले हो जाता है, क्योंकि वो एक साथ कितनी सारी चीज़ों को देखेंगे, कितनी कितना काम करेंगे। और सफल क्रियान्वयन में भी अवरोध होता है, निर्णय लेने में या लागू होने में इसमें टाइम लग जाता है। नेक्स्ट है, इससे विशेषज्ञता का क्षेत्र कम होता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि जो टॉप लेवल पे जो बंदा बैठा है वो एकदम हर चीज़ में परफेक्ट ही हो, तो इससे क्या हो जाता है कि विशेषज्ञता का क्षेत्र कम होता है और अगर बहुत सारे लोग अपने अपना आइडिया देते हैं तो कुछ नई चीज़ें मिलकर आती हैं, तो इस ये एक हानि है इसकी। और थर्ड है, केंद्रीय सर अधिकारी जो है जनता से दूर रहते हैं, उनको समस्याओं परिस्थितियों का पता नहीं होता है कि, कि किस प, किस जगह में, किस क्षेत्र में किस तरह की प्रॉब्लम है, तो एक ही नियम हर जगह के लिए सही हो ये ज़रूरी नहीं है। नेक्स्ट है, कर्मचारियों में कार्य करने की इच्छा व स्थानीय परिस्थितियों के अनुसार परिवर्तन न कर पाने की वजह से उनमें असंतुष्टि का, महत्वहीनता का भाव उत्पन्न होता है। उनको लगता है कि हम क्या करें, हम डिसीजन नहीं ले सकते, तो वो क्या होते हैं, तो कर्मचारी थोड़े इससे निठल्ले भी हो जाते हैं कि अब जब तक ऊपर ऊपर से हाई कमान से ऑर्डर नहीं आएगा तो हम क्या कर सकते हैं, या फिर उनमें डर भी होता है एक तरह का, तो डर की वजह से भी डिसीजन नहीं लेते हैं। तो इसमें क्या होता है कि कोई अगर कुछ नयापन करना भी चाहता है या कुछ अच्छा डिसीजन लेना चाहता है तो वो नहीं ले सकता, क्योंकि आ, जो है सारी जो स्ट्रेटजीज बनाने के, डिसीजन लेने का जो अधिकार है वो तो हाई अथॉरिटीज़ पे है। तो यहाँ पे थोड़ा असंतुष्टि का भाव फील होता है और महत्वहीन लगता लगता है कि हम क्या कर रहे हैं, हम क्यों काम कर रहे हैं यहाँ, हम कुछ कर ही नहीं सकते अपने मन से। अधीनस्थों के कौशल व बौद्धिक विकास में बाधा आती है, वो अपने हिसाब से कुछ भी नहीं कर सकते तो बौद्धिक विकास भी उनकी बाधित होती है, तो कि जितनी चीज़ें कही गई हैं बस उसी को आपको फॉलो करना है और कुछ नया कर नहीं सकते हैं। नेक्स्ट है विकेंद्रीकरण। विकेंद्रीकरण के लाभ। विकेंद्रीकरण का सबसे बड़ा लाभ ये है कि काम बहुत जल्दी जल्दी होता है, फटाफट होता है, केंद्रीय सत्ता से अनुमति लेने की आवश्यकता नहीं रहती है, तो शीघ्र निर्णय होते हैं और कार्य में विलंब नहीं होता है। नेक्स्ट है, मुख्य अधिकारी कार्यालय का कार्यभार कम हो जाता है, जिससे वो अन्य चीज़ों में भी, अन्य योजनाओं के बारे में भी सोच सकते हैं। भाई एक ही इंसान के ऊपर सारा काम का भार रहेगा तो वो कहाँ नई योजनाओं के बारे में सोचेगा, नई चीज़ों के बारे में कहाँ से सोच पाएगा। लेकिन अगर वही अगर वो अपनी पावर्स को बांट देता है तो उससे क्या होता है कि उसका काम अगर बढ़ता है तो वो थोड़ा फ्री होता है और वो नई चीज़ों को सोच सकता है।
कार्य जल्दी हो जाता है इसमें, कर्मचारियों के कौशल का विकास होता है, हाईली मोटिवेटेड होते हैं कि वाह मुझे भी पावर मिला है, मैं भी कुछ कर सकता हूँ और अपना दिमाग लगा सकता है बंदा, तो फिर वो हाईली मोटिवेटेड होता है वहाँ काम करने के लिए। हम्म, और इसमें फिर दोष क्या है इसके? दोष ये है इसका कि सबसे पहले तो कॉन्फ्लिक्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं इसमें। विकेंद्रीकरण में कॉन्फ्लिक्ट्स इसलिए होते हैं कि सब लोग जो है अपना अपना राय देते हैं कि नहीं ऐसा होना चाहिए, नहीं ऐसा होना चाहिए, ये इस तरह से होनी चाहिए, तो कॉन्फ्लिक्शन इतना ज़्यादा ज़्यादा होता है कि फिर डिसीज़न भी लेने में थोड़ी देरी हो जाती है कि कभी लगता है कि ये डिसीज़न सही है, कभी लगता है वो डिसीज़न सही है, तो डिसीज़न लेने में देरी हो जाती है, कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं। कर्मचारी राष्ट्रीय हित को भूल करके अपने बारे में ज़्यादा सोचते हैं, कर्मचारी जो है अपने बारे में, अपने राष्ट्र के बारे, अपने क्षेत्र के बारे में ज़्यादा सोचने लगते हैं। हाँ, और उनके या फिर अपने भाई भतीजावाद जो है, भ्रष्टाचार बढ़ जाता है, प्रशासन की एकरूपता नष्ट हो जाती है, स्थानीय परिस्थिति के अनुसार सभी भिन्न भिन्न कार्यप्रणाली नीतियाँ अपनाते हैं, सब अलग अलग अपनी कार्य प्रणाली अपनाने लगते हैं, अलग अलग तरीके से काम करने लगते हैं, मनमाने तरीके से काम करने लगते हैं। तो ये थे लाभ और हानियाँ। तो मुझे लगता है कि ये टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा आपको। तो और इसमें ये एक सवाल आता है कि केंद्रीकरण सही है या विकेंद्रीकरण सही है। तो केंद्रीकरण विकेंद्रीकरण ये परिस्थितियों पे डिपेंड करती है। अगर कोई छोटा ऑर्गेनाइजेशन है तो केंद्रीकरण ही सही है, और बड़े ऑर्गेनाइजेशन में भी कुछ मामलों में कुछ डिसीजंस ऐसे होने चाहिए जो केंद्र सरकार ही ले, तो वो ज़्यादा बेटर है। और कुछ जगहों पर विकेंद्रीकरण, अगर आपको काम का भार कम करना है, चाहते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन फले फूले बढ़े, तो वहाँ पर विकेंद्रीकरण भी करना ज़रूरी होता है। I hope कि ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी आपको कि एक बैलेंस बना के चलना है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में।